हेलो प्रेंड आज हम बनाएंगे आज दिन में डिजाइन बहुती सरल डिजाइन है इसे कोई भी आसानी से बना लेगा डिजाइन बनाने के लिए मैंने दो इंच लंबा और दो इंच चोड़ा कपड़ा कटकर के लिए है चौकून इसको हम फोल्ड करके कोना तयार करेंगे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे कोना बना के लेंगे और उसके बाद हम इसे सिलाई लगा करके ले लेंगे इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे इसी तरीके से दूसरा वाला भी फोल्ड करके हम कोना बना लेंगे और इसमें भी हम सिल लगा करके ले लेंगे अभी हम इसे कट करके अलग कर लेंगे और सिलाई के आगे जो इक्ष्रा कपड़ा है इसको हम कट करके एक बराबर कर लेंगे इसी तरीके से मैंने बाकी का बना करके रखा हुआ है यह देखिए और अब हम इसको आस्तिन में अटेश करके डिजाइन ब अटेज करेंगे तो पहले हम ब्लावुज का कपडा रखेंगे और उसके बाद हम बीच में अपना जो कोना तयार किये हैं उसको लेंगे और उसके ऊपर हम अस्तर का कपडा रख करके हम इसे अटेज करेंगे तो देखे इस तरीके से एक एक हम अस्तर को उठा लेंगे और बी हमने पलट करके लिया है इस तरीके से एक पराबर के दूरी पे रखते हुए हम अटेज करेंगे उसके बाद हम इसे पलट करके सीधा करेंगे ते देखे इस तरीके से एक एक करके हम रखते जाएंगे और चिलाई लगाते हुए हम इसे अटेज कर लेंगे हम इस साइड में भी मार्जन वाला हिस्सा थोड़ा सा छोड़ देंगे हम जो हमारा सिलाई में जाएगा इस तरी किसे देखें यहां पि मैंने अटैज कर लिया है ति हमारा अटैज करकी हो गया है अभी हम इसे पलट करके सीधा कर लेंगे और अस्तर को अंदर के शाइड में फोल्ड कर देंगे ते देखिए इस तरीके से हम अच्छे से इसको रखेंगे और उपर से एक सिलाई हम लगा लेंगे ताकि जो डिजाइन हमने बनाया है वो अच्छे से पैट जाए इह देखिए सिलाई लगा करके मैंने ले लिया है और अभी हम पलट करके यहाँ पे सिलाई लगाते हुए अस्तर को अटेश कर लेंगे अच्छे से घुमाते हुए हाथ से अच्छे से एक पराबर करते हुए सिलाई लगा करके अस्तर को अटेश कर लेना है आजू बाजू में मैंने थोड़ा सा छोड़ते हुए डिजाइन को अटेस किया है क्योंकि हमारे मार्जन के लिए जो चाहिए अंदर कपड़ा उसको मैंने ऐसे ही छोड़ दिया है एक्ष्रा कपड़ा मैंने कट कर लिया है तो आप देख सकते हैं दोनों साइड से कितने अच्छे से फिनेशिंग के साथ में कोना वाला डिजाइन हमारा बन करके तयार है और अभी मैं यहाँ पे लेस लगाऊंगे इस तरीके से रखते हुए लेस को हम सीधी सिलाई लगा करके अटेश कर लेंगे फिनेशिंग के साथ में अच्छे से सिलाई लगाएंगे मैं यहाँ पे लेस लगा रही हूँ आप चाहिए तो बिना लेस के भी रख सकते हैं और यहाँ तो आप लेस की जगह पे कपड़े की पट्टी बना करके भी लगा सकते हैं बहुत ही सुन्दर डिजाइन है और बहुत ही आसान है बहुत जल्दी से बन जाता है इसे कोई भी आसानी से बना सकता है तो आप देख सकते हैं कितना सरल है और कितना सुन्दर है यह डिजाइन यह देखें यह हमारा आस्थिन का डिजाइन बन करके रेडी है अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें